Hello friends, welcome to my kitchen. आज मैं बनाने वाली हूँ मज़ेदार भरवा मसाला बैंगन की रेसिपी। इसे खाकर आपका मन बहुत खुश हो जाएगा और इसे बनाने में ज़्यादा समय नहीं लगता है और खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। तो चलिए शुरू करते हैं। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन को ऑल पे क्लिक करिए, जिससे कि मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। 250 ग्राम मैंने baingan लिया है, सफ़ेद वाले। सफ़ेद वाले बैंगनों में बीज नहीं होते हैं, ये बहुत ही अच्छे baingan होते हैं। और इसको मैंने डंठल को साइड से काट दिया है। एक बाउल में पानी डाल के एक चम्मच मैंने नमक डाला है उसके अंदर, और इसे मिला देंगे। और baingan को लेके हम बीच में से इसके 4 टुकड़े कर देंगे। हमें इसे बीच में से कट लगाना है, पूरा नहीं काटना है। और फिर हम इसे तुरंत ही नमक वाले पानी में डाल देंगे। नमक वाले पानी में डालने की वजह से जो हमारे baingan होते हैं वो काले नहीं पड़ते हैं। मैंने एक कढ़ाई लिया है, उसके अंदर थोड़ा सा तेल डाला है और सारे बैंगनों को उसके अंदर डाल के हम फ्राई कर लेंगे। हमें इसे फ्राई करने में 3 से 4 मिनट लगेंगे। जब थोड़ा सा baingan सॉफ्ट हो जाएगा फिर हम इसे बैंगनों को निकाल देंगे इसके अंदर से। अब इसी तेल में आधा चम्मच मैंने जीरा डाला है। मैंने इसमें 4-5 काली मिर्च, 2 लौंग और थोड़ा सा दालचीनी का टुकड़ा डाला है। 3 टुकड़े लाल मिर्च के डाले हैं, 2 तेज़पत्ता और 3 से 4 मैंने हरी मिर्च को बारीक काट के डाला है। 3 प्याज एकदम बारीक काट लिया है और सुनहरा होने तक हम भूनेंगे। देखिए प्याज अच्छे से सुनहरा हो चुका है। अब मैंने इसमें 1 चम्मच लहसुन और अदरक का पेस्ट डाला है और इसे भी मैं आधे मिनट तक भूनूंगी, जिसकी वजह से लहसुन और अदरक का जो कच्चापन है वो निकल जाए। मैंने 2 टमाटर एकदम बारीक काट के इसके अंदर डाले हैं और इसे भी नरम होने तक हम भूनेंगे। टमाटर को हमें एकदम सॉफ्ट करना है। गैस को हमने मीडियम पे रखा है। अब मैंने इसके अंदर नमक डाला है 1 चम्मच। आप अपने स्वाद के अनुसार कम या ज़्यादा कर सकते हैं। मसाले में मैंने 2 चम्मच धनिया पाउडर लिया है, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच मैंने गरम मसाला लिया है और आधा चम्मच मैंने लाल मिर्च लिया है। मैंने इसमें 1 बड़ा चम्मच नारियल का बुरादा लिया है और 1 चम्मच मैंने इसमें मूंगफली को पीस के यूज किया है। इसकी वजह से जो baingan का स्वाद होता है बहुत ही अच्छा आता है। मैंने ये मसाले इसके अंदर मिक्स कर दिए हैं। मैंने मसाले में थोड़ा सा पानी मिलाया है, जिसकी वजह से हमारे मसाले जलेंगे नहीं और इसे हम लगातार चलाते रहेंगे। देखिए मसाले अच्छे से भुन चुका है और मसालों में तेल भी छोड़ना शुरू कर दिया है। अब मैंने सारे baingan इसके अंदर डाल दिए हैं और इसे भी हम हल्के हाथ से चलाएंगे। baingan बहुत ही जल्दी बन जाता है और स्वाद तो इतना आता है कि आप इसको एक बार अगर बना कर देखेंगे तो आप इसे ज़रूर दोबारा बनाएंगे। मैंने इसको 2 मिनट के लिए ढक के छोड़ दिया है कि जो मसाले हैं वो बैंगन के अंदर अच्छे से घुस जाएं। अब मैंने इसे दोबारा 2 मिनट के लिए ढक रखा था और फिर मैं इसका ढक्कन हटा के दोबारा इसे चला रही हूँ। देखिए मसालों ने अच्छे से तेल भी छोड़ दिया है और देखने में बहुत ही टेस्टी लग रहा है। आप इस बैंगन को बनाकर ज़रूर ट्राई करिएगा। अगर ये बैंगन की रेसिपी आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching.